नमस्कार प्रशिक्षुओं, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने current heaven के यूट्यूब चैनल पर। आशा करते हैं आप सभी लोग बहुत ही बेहतरीन होंगे। इसमें आपको एक बहुत ही सुनहरा अपॉर्चुनिटी मिला है बच्चों, ठीक है, जैसे कि पिछली बार मिला था बीपीएससी और CTET साथ साथ में, वैसे ही इस बार भी बीपीएससी और CTET साथ साथ में। उन बच्चों के लिए थोड़ा सा दुविधा होगा, थोड़ी सी हार्डनेस बढ़ जाएगा जिनका CTET एक तरह से अपीयरिंग होगा, लेकिन बीपीएससी और CTET है तो बच्चों मोटिवेशन के साथ अगर कुछ भी किया जाए ना तो हर काम हल्का लगने लगता है। कितनी भी पहाड़ तोड़ना हुआ, माही माही को सुने होगे ना भाई, पहाड़ तोड़ा था बंदा। तो इस वजह से आप लोग उन चीज़ों को देखकर थोड़ा सा मोटिवेट होइए और अच्छे तरीके से दोनों को एग्जाम क्वालिफाई करिए। इसमें बीपीएससी में CTET सेकंड पेपर चाहिए, तो इस वजह से CTET जो आया है आप इसमें सेकंड पेपर पर बिल्कुल भरपूर रूप से फोकस करेंगे। इस बार के CTET के आ, सारे जानकारी हम आपको देने वाले हैं, तो आप लोग अंत तक बने रहिएगा। बहुत सारे अनवांटेड वीडियो आप देखते होंगे जो आपके फ़ायदे का नहीं होता होगा, तो मात्र इसको दो मिनट तक हम देखेंगे, इसके बाद आपके सारे डाउट क्लियर। ठीक है बच्चों, पहले तो मैं यह बता देना चाहता हूँ तीन नवंबर से तेईस नवंबर तक आपके फॉर्म फिलिंग फिलिंग डेट है, यानी कि रजिस्ट्रेशन आप कर पाओगे। यानी कि बच्चों जो आपका समय दिया गया है मात्र बीस दिन का समय दिया गया है। यह किस वजह से? क्योंकि समय भी इनके पास नहीं है। यह इक्कीस जनवरी को एग्जाम करा लेंगे, उन्नीस जनवरी को यानी कि तीन तीन से चार दिन पहले, दो से तीन दिन पहले इनका एडमिट कार्ड रिलीज हो जाएगा। इसके बाद अट्ठाईस दिसंबर से ले अट्ठाईस नवंबर से लेकर दो दिसंबर तक इनका करेक्शन का डेट है बच्चों। यानी समझ सकते हैं फॉर्म फिलिंग तेईस नवंबर तक एंड हो जाएगा। इसके बाद अट्ठाईस नवंबर से दो दिसंबर तक करेक्शन का डेट होगा, उन्नीस जनवरी को एडमिट कार्ड रिलीज हो जाएगा और इक्कीस जनवरी को आपका पेपर हो जाएगा। एक ही दिन एग्जाम होगा, पेपर का मोड एक ही होगा बच्चों, मतलब पेपर का मोड ऑफलाइन होगा, पेपर की सेटिंग एक ही होगी, बस रैंडमली इधर उधर क्वेश्चन को घुमा देंगे तो A B C D E तक हो सकता है सेट बना दें पाँच छः ठो, समझ रहे हैं ना। और इसमें एक नई बात यह है बच्चों, इसमें यह बातें निकल के आ रही हैं कि जो पेपर सेकेंड होगा ये पहले होगा इस बार, क्योंकि बीपीएससी जो इस बार एग्जाम ले रही है बच्चों वह सिक्स टू एट वाले बच्चे, मतलब सिक्स टू एट एग्जाम ले रही है। इसमें डीएलएड और बीएड दोनों होंगे, लेकिन इसमें CTET सेकंड पेपर मांगा गया है, इस वजह से सेकंड पेपर पहले ले रही है। हो सकता है यही कारण हो और हो सकता है कोई दूसरी वजह भी हो। तो जहाँ तक हमें लगता है यही वजह है कि CTET सेकंड पेपर चाहिए बीपीएससी में सिक्स टू एट में, इस वजह से वह एक तरह से अपीयरिंग वाले बच्चों को अलाउ करना चाहती है। इसमें मतलब करी करी ही है समझ लीजिए, अगर नहीं भी करी रहती तो कर देती, क्योंकि इसके ऊपर एक तरह से राजनीति बच्चों बच्चों का बहुत सारे दबाव है और राजनीति खेला है बच्चों, क्योंकि उसको एक तरह से चुनाव दिख रहा है, समझ रहे हैं ना। तो जो भी होगा इस समय हमारे पक्ष में ही होगा। तो आपको एक नौकरी से मतलब होना चाहिए। इस मौके का फ़ायदा भरपूर रूप से उठाइए आप दोनों पेपर, यानी कि CTET सेकंड पेपर भी क्लियर करिए अगर नहीं है तो, और बीपीएससी वाला तो क्लियर करिए ही करिए बच्चों। ये बातें हो गई क्लियर। अब एक चीज़ और ध्यान में रखना, इसमें कैसे अच्छे मार्क्स पाए जाएँ। तो आप बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि कैसे अच्छे मार्क्स पाएँ। देखिए सिलेबस में कोई फेरबदल नहीं है, सिलेबस बिल्कुल सेम एज सेम है, जो पिछली बार था वही सिलेबस इस बार भी है, ठीक है ना, कोई दुविधा नहीं। जो बच्चे एक तरह से आर्ट वाले हैं उनको एस एस टी पे फोकस करना है, सिक्सटी मार्क्स के एस एस टी होंगे और बाकी सी डी पी होगा उनका थर्टी मार्क्स का, और थर्टी मार्क्स का उनका हिंदी यानी कि फर्स्ट लैंग्वेज होगा, हिंदी इंग्लिश जो भी लें वो, और सेकेंड लैंग्वेज उनका जो होगा थर्टी मार्क्स का। इस तरह से एक सौ पचास नंबर का बनेगा। लेकिन जो बच्चे साइंस बैकग्राउंड से होंगे उनका सिक्सटी मार्क्स का साइंस और मैथ आएगा और थर्टी नंबर का C D P, thirty number का फर्स्ट लैंग्वेज और सर थर्टी नंबर का सेकेंड लैंग्वेज, मिलाकर डेढ़ सौ नंबर हो गए सेकेंड पेपर के लिए मैंने बताया। और फर्स्ट पेपर के लिए दोनों बच्चों के लिए सेम होगा, उसमें तो बी एड वाले बैठेंगे नहीं फर्स्ट में, केवल डी एल एड वाले बैठेंगे <coughs> तो उसका कोई मतलब नहीं है बी पी एस सी से इस वाले एग्जाम से। ठीक है बच्चों, ये बातें क्लियर हो गए। अब हम लास्ट वाली बात जो बताने जा रहे हैं उसको ध्यान से सुनिएगा बच्चों, कैसे क्लियर करें, किस प्रकार से पढ़ें, क्योंकि हार्ड होता है थोड़ा सा पेपर, तो इसको पढ़ने के लिए आपको थोड़ा सा फोकस करना होगा और यूट्यूब का सहारा बिल्कुल नहीं लेना है आपको। हाँ, बच्चे जो कोर्स परचेज किए हैं उसमें धूम धड़ाम तरीके से पढ़ाया जाएगा, मतलब कि बहुत ही तेज़ी से पढ़ाया जाएगा सेकेंड वाले बच्चों पर इस बार, क्योंकि सेकेंड वाले बच्चे इस बार ज़्यादा हैं, CTET पेपर सेकंड वाले बच्चे काफ़ी ज़्यादा होंगे इस बार, मतलब उस पर बहुत ज़्यादा फोकस करके बच्चे इस बार पढ़ाई करेंगे। तो फर्स्ट वाला अपने आप ही निकल जाना है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अगर सेकंड पे फोकस कर लिया जाए तो तो आपको किस पे फोकस करना है, सेकंड पे फोकस करना है। उसके लिए आपको भले ही आप कोर्स लिए हों कहीं से, लेकिन आप लोगों को ऑफलाइन जो ऑफलाइन मिलता है सेट पैंतीस सेट वाला या फिर बीस बीस का दो सेट लेकर उस पर भरपूर रूप से एनालिसिस करते हुए कम से कम तीन दिन पे दो दिन पे सेट लगाते चलना है आपको, समझ रहे समझ रहे हैं ना। तो CTET पे फोकस करिए और CTET सेकंड पेपर पे फोकस करिए और बी पी एस सी के एग्जाम पे फोकस करिए। दो आपके लिए बहुत ही बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है मेरे भाई। चलिए तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो सेशन अच्छा लगा हो तो शेयर करिएगा, अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो भी शेयर बच्चों कर सकते हैं आप, अगर आपका मन किया तो, अन्यथा कंडीशन में आप देख लिए ना, वही मेरे लिए बहुत है। धन्यवाद।